ओम शांति। आज 10 नवंबर 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज शुक्रिया दिवस पर हम सभी विश्व नियंता का दिल से शुक्रिया करते हैं, जिन्होंने हमें बहुत सुंदर मेरा बाबा शब्द की चाबी दी और सर्व खजानों का मालिक बना दिया। दिल से बहुत बहुत शुक्रिया कि हमें मास्टर सर्वशक्तिवान बना दिया। आज बहुत सुंदर बात बाबा ने समझाई कि आप मुरलीधर के बच्चे हो, आपको मास्टर मुरलीधर बनना है। ज्ञान की बातें जो आप बाबा से सुनते हैं औरों को भी सुनानी है। ज्ञान दान करने में महादानी बनना है। सच्चे बाबा से सच्चा रहना है। जो बच्चे सच्चे रहते हैं वो खुशी में नाचते रहते हैं। ज्ञान दान करने में फिलांथ्रोपिस्ट बनना है। ऐसे बच्चे जो दान करते रहते हैं उनकी बुद्धि बहुत निर्माण हो जाती है। कभी अहंकार ना आए कि मैंने दिया, नहीं, शिव बाबा का दिया हुआ ज्ञान हम औरों को दे रहे हैं। बहुत सावधान रहना है। कई बच्चों में चलते चलते अहंकार आ जाता है, तो बाबा ने सावधान किया कि शिव बाबा का ज्ञान है, बाबा ही देते हैं, आप उनको दूसरों को देने वाले महादानी आत्मा हो। बाबा ने एक राज खोला कि इस समय मैं तुम बच्चों को आकर ड्रामा का भी पाठ पक्का कराता हूँ। इस ड्रामा के अंदर हर एक का जितना पार्ट है उसको साक्षी होकर देखना है। ड्रामा के पट्टे पर सही तरीके से चलना है। ड्रामा की पटरी पर सही तरीके से चलना है। अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, बीबी मरे तो भी हलवा खाना, अर्थात स्थिति एक रस रहे। मम्मा बाबा भी अभी पुरुषार्थ कर रहे हैं, परिपूर्ण नहीं बने हैं। हम सब जानते हैं अभी तो ब्रह्मा बाबा ने भी संपूर्ण अवस्था को प्राप्त किया, मम्मा ने भी अच्छा पुरुषार्थ किया। बाबा ने कहा तुम बच्चों को भी मम्मा बाबा को फॉलो करना है, कदम कदम पर उनसे राय लेनी है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, तुम्हें बाप समान मुरलीधर जरूर बनना है। तुम्हें बाप समान मुरलीधर जरूर बनना है। मुरलीधर बच्चे बाबा के मददगार हैं, बाबा उन पर राजी होता है। मुरलीधर बच्चे बाबा के मददगार हैं, बाप उन पर राजी होता है। क्वेश्चन है, किन बच्चों की बुद्धि बहुत बहुत निर्माण हो जाती है?
किन बच्चों की बुद्धि बहुत बहुत निर्माण हो जाती है, जो अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान कर सच्चे फिलांथ्रोपिस्ट बनते हैं, होशियार सेल्समैन बन जाते हैं, उनकी बुद्धि बहुत बहुत निर्माण हो जाती है। सर्विस करते करते बुद्धि रिफाइन हो जाती है। दान करने में कभी अभिमान नहीं आना चाहिए, हमेशा बुद्धि में रहे शिव बाबा का दिया हुआ दे रहे हैं, बुद्धि में रहे शिव बाबा का दिया हुआ दे रहे हैं। शिव बाबा की याद में रहने से कल्याण हो जाएगा। गीत है तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। सिर्फ माता पिता वाला गीत सुनाने से नाम सिद्ध नहीं होता। पहले शिवाय नमा का गीत सुनकर फिर माता पिता वाला सुनाने से नॉलेज का पता पड़ता है। मनुष्य मंदिरों में जाते हैं, लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाएंगे, श्री कृष्ण के मंदिर में जाएंगे, सबके आगे तुम मात पिता कह देते हैं बिगर अर्थ। पहले शिवाय नमा वाला गीत सुनाए, फिर मात पिता वाला सुनाने से महिमा का पता पड़ता है। नया कोई भी आए तो ये गीत बहुत अच्छे हैं, समझाने में सहज होता है। नाम ही है शिव, ऐसे तो नहीं कहेंगे कि वो सर्वव्यापी है, फिर तो सबकी महिमा एक हो जाए। उनका नाम है सदा शिव। दूसरा कोई अपने पर शिवाय नमा ये नाम रखवा ना सके। उनकी मत और गत सब मनुष्य मात्र से न्यारी है, देवताओं से भी न्यारी है। ये नॉलेज सिखाने वाले मात पिता हैं। सन्यासियों में माता है नहीं, इसलिए वह राजयोग सिखा ना सके। शिवाय नमा कोई को भी कह नहीं सकते, देहधारी को शिवाय नमा थोड़े कहेंगे। ये समझाने का है। तुम बच्चों में भी नंबरवार हैं, कहाँ अच्छे अच्छे बच्चे भी पॉइंट्स मिस कर देते हैं। मियाँ मिट्ठू तो अपने को बहुत समझते हैं। इसमें दिल की सफाई चाहिए, हर बात में सच बोलना, सच होके रहना टाइम लगता है। देहाभिमान में आने से फैमिलियरिटी आदि सब बातें आ जाती हैं। देहाभिमान में आने से फैमिलियरिटी आदि सब बातें आ जाती। अभी ऐसे कोई कह नहीं सकता कि हम देही अभिमानी हैं, फिर तो कर्मातीत अवस्था हो जाए, नंबरवार हैं। कोई तो बहुत कपूत बच्चे हैं, मालूम पड़ जाता कौन बाबा की सर्विस करते हैं। जब शिव बाबा के दिल पर चढ़े तब रुद्रमाला के नजदीक हो, तख्त के लायक बने। लौकिक बाप के दिल पर भी सपूत बच्चे चढ़ते हैं जो बाबा के मददगार बन जाते। ये भी बेहद बाप का अविनाशी ज्ञान रत्नों का धंधा है, तो धंधे में मदद देने वाले पर बाप भी राजी होगा। अविनाशी ज्ञान रत्न धारण कर औरों को भी कराने हैं। कोई समझते हमने इंश्योर किया, उसका तो तुमको मिल जाएगा। यहाँ बहुतों को दान करना है। बाप माफिक अविनाशी ज्ञान रत्नों का फिलांथ्रोपिस्ट बनना है।
बाबा आते हैं ज्ञान रत्नों से झोली भरने, धन की बात नहीं। बाप को सपूत बच्चे ही पसंद होते हैं। व्यापार करना नहीं जानते तो वो मुरलीधर सौदागर का बच्चा कहला कैसे सकते। लज्जा आनी चाहिए, मैं धंधा तो करता नहीं हूँ। अपने ऊपर लज्जा आनी चाहिए कि मैं बाबा का बनकर उसकी सेवा तो करता नहीं हूँ। सेल्समैन जब होशियार देखा जाता तो उनको भागीदार बनाया जाता, ऐसे थोड़ी भागीदारी मिल जाती। इस धंधे में लग जाने से फिर बहुत निर्माण बुद्धि हो जाती। सर्विस करते करते बुद्धि रिफाइन होती जाती है। बाबा मम्मा अपना अनुभव सुनाते, बाबा है सिखाने वाला। ये तो जानते हो ये बाबा अच्छी धारणा कर अच्छी मुरली सुनाते हैं। अच्छा समझो इनमें शिव बाबा है, वो तो है ही मुरलीधर, परंतु ये बाबा भी तो जानता है ना, शिव बाबा तो है ही मुरलीधर, पर ब्रह्मा बाबा भी तो जानता है ना, नहीं तो इतना पद कैसे पाते। बाबा ने समझाया, हमेशा समझो शिव बाबा सुनाते हैं, शिव बाबा की याद में रहने से तुम्हारा कल्याण होगा। इनमें शिव बाबा आते हैं, वह मम्मा अलग बोलती है मम्मा की हैसियत में, उनका नाम बाला करना है क्योंकि फीमेल को लिफ्ट दी जाती। कहते हैं ना जैसी है वैसी है, मेरी है, संभालना ही है। पुरुष लोग ही ऐसा कहते हैं, स्त्री ऐसा नहीं कहती जैसे हैं वैसे हैं मेरे हैं। बाबा भी कहते बच्चे जैसे हो तैसे हो, संभालना ही है। ये बाबा के बहुत ही हृदय स्पर्शी शब्द हैं, जैसे हो तैसे हो, मेरे हो, मुझे तो संभालना ही है। हमें बाबा को शुक्रिया बोलना है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें स्वीकार किया। बाबा की यही विधि है हम सबको ठीक करने की कि जैसे हो तैसे हो, मेरे हो, मुझे तो संभालना है। नाम भी बाप का बाला होता है, यहाँ बाप का नाम तो बाला है ही, फिर शक्तियों का नाम भी बाला होता, उनको सर्विस का अच्छा चांस मिलता। दिन प्रतिदिन सर्विस बहुत सहज हो जानी है। ज्ञान और भक्ति दिन और रात, सतयुग त्रेता दिन वहां है सुख, द्वापर कलयुग है रात दुख। सतयुग में भक्ति होती नहीं, कितना सहज है, परंतु तकदीर में नहीं तो धारणा नहीं कर सकते। पॉइंट्स तो बहुत सहज मिल जाती। मित्र संबंधियों के पास जाकर समझाओ, अपने घर को उठाओ। तुम तो गृहस्थ व्यवहार में रहने वाले हो तो बहुत सहज रीति से किसी को भी समझा सकते हो। सदगति दाता एक ही पारलौकिक बाप है, वही शिक्षक भी है, सतगुरु भी है। बाकी सब बरोबर दुर्गति करते आए द्वापर से लेकर। भ्रष्टाचारी पाप आत्माएं कलयुग में है, सतयुग में पाप आत्मा का नाम नहीं। यहाँ ही अजामिल गणिकाएं अहिल्याएं पाप आत्माएं हैं। आधा कल्प स्वर्ग कहा जाता, फिर भक्ति शुरू होती तो गिरना शुरू हो जाता। गिरना भी है जरूर, सूर्यवंशी गिरकर चंद्रवंशी बनते, फिर गिरते ही आएंगे। द्वापर से सब गिराने वाले मिलते आए, ये भी तुम जानते हो। दिन प्रतिदिन तुम्हारे में ताकत आती जाएगी। साधुओं आदि को भी समझाने के लिए युक्तियां निकालते रहते। आखिर समझेंगे जरूर कि बरोबर परम पिता परमात्मा सर्वव्यापी कैसे हो सकता। समझाने के लिए पॉइंट्स बहुत हैं। भक्ति पहले अव्यभिचारी, फिर व्यभिचारी। पहले एक की ही भक्ति करते हैं, धीरे धीरे अनेकों की करनी शुरू करते, कलाएं कम होती हैं। अभी कोई कला नहीं रही। झाड़ व गोले में दिखाया कलाएं कैसे कम होती हैं। मोस्ट इजी है समझाना, परंतु तकदीर में नहीं तो समझा नहीं सकते। देही अभिमानी बनते नहीं, पुरानी देह में अटके रहते। बाबा कहते इस पुरानी देह से ममत्व तोड़, अपने को आत्मा समझो। देही अभिमानी नहीं बनेंगे तो पद भी ऊंचा नहीं पा सकेंगे। स्टूडेंट ऐसे थोड़े कहेंगे कि लास्ट में बैठे रहें। मित्र संबंधी, टीचर, स्टूडेंट आदि सब समझ जाएंगे इनका पढ़ाई पे ध्यान नहीं। अगर कोई पीछे बैठते हैं तो माता पिता, टीचर सब समझ जाएंगे इनका पढ़ाई पे ध्यान नहीं। यहाँ भी समझते हैं, श्रीमत पर नहीं चलते तो फिर यही हाल होगा। कौन प्रजा बनेंगे, कौन दास दासी, सब समझ जाते। बाबा समझाते अपने मित्र संबंधियों का कल्याण करो, ये कायदा होता है। घर में बड़ा भाई होता है तो छोटे भाई को मदद देना उसका फर्ज है। इसको कहते चैरिटी बिगिंस एट होम। सेवा करनी घर से शुरू करो। बाबा कहते धन दिए धन ना खुटे, धन देंगे नहीं तो मिलेगा भी नहीं, पद नहीं पा सकेंगे। चांस बहुत अच्छा मिलता, रहमदिल बनना है। तुम सन्यासियों साधुओं पर भी रहमदिल बनते हो, कहते हो आकर समझो। तुम अपने पारलौकिक बाप को नहीं जानते हो। जो बाप भारत को हर कल्प सुख का वर्षा देते हैं, कोई भी जानते नहीं। कहते ऑफिसर्स भी भ्रष्टाचारी हैं, तो फिर श्रेष्ठाचारी कौन बनाएंगे। आजकल तो साधु समाज का बड़ा मान है। तुम लिखते हो बाप इन सब पर भी रहम करते हैं तो वंडर खाएंगे। आगे चल तुम्हारा नाम बाला होगा, तुम्हारे पास बहुत आते रहेंगे, प्रदर्शनी भी होती रहेगी। आखिरी कोई जागेंगे जरूर, सन्यासी लोग भी जागेंगे। जाएंगे कहाँ, एक ही हट्टी है, बड़ी इंप्रूवमेंट होती रहेगी। अच्छे अच्छे चित्र निकलेंगे समझाने के लिए, तो जरूर कोई आकर भी पढ़ेंगे। जब भंभोर को आग लगेगी तब मनुष्य जागेंगे, परंतु टू लेट। बच्चों के लिए भी ऐसा है, पिछाड़ी में कितना दौड़ सकेंगे। रेस में भी कोई पहले आहिस्ते आहिस्ते दौड़ते हैं, विन की प्राइस थोड़ों को ही मिलती है। ये तुम्हारी भी घुड़दौड़ है, जो विजयी बनते हैं वो तो थोड़े ही होते हैं। ये तुम्हारी घुड़दौड़ है। रूहानी यात्रा की दौड़ पहनाने के लिए ज्ञानी तो आत्मा चाहिए। बाप को याद करो, ये भी ज्ञान है, ये ज्ञान और किसी को नहीं। ज्ञान से मनुष्य हीरे जैसा बनते, अज्ञान से कोड़ी जैसा। बाप आकर सतो प्रधान प्रारब्ध बनाते, फिर वो थोड़ा ही आकर कमती होती जाती है, थोड़ी थोड़ी आकर कम हो जाती है। ये सब पॉइंट्स धारण कर एक्ट में आना है। तुम बच्चों को महादानी बनना है। भारत को महादानी कहते हैं क्योंकि यहाँ ही तुम बाप के आगे तन मन धन सब अर्पण करते हो, तो बाप भी फिर सब कुछ अर्पण करते हैं।
आप तन मन धन अर्पण करते हो, फिर बाबा सब कुछ अर्पण करते। भारत में बहुत ही, बहुत महादानी है, बाकी मनुष्य सब अंधश्रद्धा में फंसे रहते हैं। यहाँ तुम ईश्वर की शरणागति में आए हो, रावण से दुखी हो आकर राम की शरण ली है। तुम सब शोक वाटिका में थे, अब अशोक वाटिका में स्वर्ग में चलना है। स्वर्ग स्थापन करने वाले बाप की शरण ली है। कोई तो छोटेपन में ही जबरदस्ती आ गई तो उनको यहाँ शरणागति में सुख नहीं आता, तकदीर में नहीं, उनको माया रावण की शरण चाहिए। ईश्वर की शरणागति से निकलकर माया की शरण में जाना चाहते हैं। आश्चर्य की बात है ना। ये शिवाय नमः वाला गीत बहुत अच्छा है, तुम बजा सकते हो। मनुष्य इसका अर्थ नहीं समझते। तुम कहेंगे हम श्रीमत पर यथार्थ अर्थ समझा सकते हैं, वो तो गुड़ियों का खेल करते। ड्रामा अनुसार इन गीतों की मदद मिलती। बाप का बनकर सर्विसेबल ना बना तो दिल पर कैसे चढ़ सकते हैं। बाबा का बनकर सर्विसेबल नहीं बना तो दिल पर कैसे चढ़ सकते हैं। कई बच्चे कपूत बन पड़ते, कितना ना दुख देते हैं। यहाँ तो अम्मा मरे तो भी हलवा खाओ, बीबी मरे तो भी हलवा खाओ, रोएंगे पीटेंगे नहीं। ड्रामा पर मजबूत रहना है। मम्मा बाबा भी जाएंगे, अनन्य बच्चे भी एडवांस में जाएंगे। पार्ट तो बजाना ही है, इसमें फिक्र की क्या बात। साक्षी होकर हम खेल देखते हैं, पक्का कर लेंगे। बाप समान हमें भी हर दृश्य को साक्षी होकर देखना है। अवस्था सदैव हर्षित रहनी चाहिए। बाबा को भी ख्यालात आते, ला कहता आएंगे जरूर। ऐसे नहीं कि मम्मा बाबा कोई परिपूर्ण हो गए, परिपूर्ण अवस्था अंत में होगी। इस समय कोई भी अपने को परिपूर्ण नहीं कह सकते। ये नुकसान हुआ, खिटपिट हुई, अखबार में बीके के लिए हाहाकार हुआ, ये सब भी कल्प पहले हुआ था। फिक्र की क्या बात, सौ परसेंट अवस्था अंत में होनी है। बाप के दिल पर तब चढ़ेंगे जब रहमदिल बनेंगे, आप समान बनाएंगे। इंश्योर किया वो बात अलग है, वो तो अपने लिए ही करते हैं। जो कुछ भी सेवार्थ लगाया अपने लिए ही लगाया। ये तो ज्ञान रत्नों का दान औरों को देना है। बाबा को पूरा याद नहीं करेंगे तो विकर्मों का बोझा जो सिर पर है वो खुल पड़ेगा। याद नहीं करेंगे तो बोझा उतरेगा नहीं। प्रदर्शनी में भी समझाने वाले लायक चाहिए, होशियार बनना चाहिए। मजा आता है रात को याद करने में, बहुत मजा आता है बाबा को रात को भी याद करने में। इस रूहानी साजन को फिर प्रभात में भी याद करना है, रात को भी याद करना है, प्रभात को भी याद करना है। बाबा आप कितने मीठे हो, आप हमें क्या से क्या बना रहे हो।
रात में, प्रभात में क्या याद करेंगे? अंडरलाइन करेंगे। बाबा आप कितने मीठे हो, आप हमें क्या से क्या बना रहे हो। अच्छा, माता पिता बाप दादा का मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों के रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, पहले पॉइंट है, दिल से सदा सच्चा रहना है, सच बोलना है, सच होके चलना है। देहाभिमान के वश स्वयं को मियां मिट्ठू नहीं समझना, अहंकार में नहीं आना, साक्षी होकर खेल देखना है, ड्रामा पर मजबूत रहना है, किसी भी बात का फिक्र नहीं करना, अवस्था सदा हर्षित रखनी है। फिर से सुनेंगे, दिल से सच्चा रहना है, सच बोलना है, सच होके चलना है, देहाभिमान के वश स्वयं को मियां मिट्ठू नहीं समझना, अहंकार में नहीं आना, साक्षियों के खेल देखना है, ड्रामा पे मजबूत रहना है, किसी भी बात का फिक्र नहीं करना, अवस्था सदा हर्षित रखनी है। बहुत ही स्पेशल वरदान, स्वराज्य की सत्ता द्वारा विश्व राज्य की सत्ता प्राप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। स्वराज्य की सत्ता द्वारा विश्व राज्य की सत्ता प्राप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। जो इस समय स्वराज्य सत्ताधारी अर्थात कर्मेंद्रिय जीत हैं, वो विश्व की राज्य सत्ता प्राप्त करते हैं। स्वराज्य अधिकारी ही विश्व राज्य अधिकारी बनते हैं। चेक करो, मन बुद्धि संस्कार जो आत्मा की शक्तियां हैं, आत्मा इन तीनों की मालिक है ना? आत्मा इन तीनों की मालिक है ना, मन बुद्धि संस्कार की। मन आपको चलाता है या आप मन को चलाते हो? कभी संस्कार अपनी तरफ खींच तो नहीं लेते? स्वराज्य अधिकारी की स्थिति सदा मास्टर सर्वशक्तिवान है। स्वराज्य अधिकारी की स्थिति सदा मास्टर सर्वशक्तिवान है, इसमें कोई भी शक्ति की कमी नहीं। स्वराज्य अधिकारी मास्टर सर्वशक्तिवान में कोई भी शक्ति की कमी नहीं है। सरल शब्दों में मास्टर सर्वशक्तिवान उसे कहते हैं जो स्वराज्य अधिकारी है और कर्मेंद्रियों की मालिक बनकर मन बुद्धि संस्कार से कार्य कराने वाले हैं। जो इस समय स्वराज्य सत्ताधारी अर्थात कर्म इंद्रिय जीत हैं, वो विश्व की राज्य सत्ता प्राप्त करते हैं। स्वराज्य अधिकारी ही विश्व राज्य अधिकारी बनते हैं। चेक करो, मन बुद्धि संस्कार जो आत्मा की शक्तियां हैं, आत्मा इन तीनों की मालिक है। मन आपको चलाता है या आप मन को चलाते हो? कभी संस्कार अपनी तरफ खींच तो नहीं लेते? स्वराज्य अधिकारी की स्थिति सदा मास्टर सर्वशक्तिवान है, इसमें कोई भी शक्ति की कमी नहीं। स्लोगन है, सर्व खजानों की चाबी मेरा बाबा साथ है तो कोई भी आकर्षण आकर्षित नहीं कर सकती।
सर्व खजानों की चाबी मेरा बाबा साथ है तो कोई भी आकर्षण आकर्षित नहीं कर सकती। आज दिल से शुक्रिया करते रहेंगे और चाबी को बेस्ट यूज करेंगे। चाबी है मेरा बाबा। मेरा बाबा कहना अर्थात शक्तियों के अधिकारी बनना। मेरा बाबा कहना अर्थात श्रीमत की लकीर के अंदर रहना। मेरा बाबा कहना अर्थात कमजोरियों से डरना नहीं, सदा आशावादी बन के रहना। कुछ पल के लिए एकाग्र हो जाएंगे, चाबी का स्मरण करेंगे। बाबा ने मुझे कितनी अच्छी चाबी दी है। बाबा सर्वशक्तिवान मेरे साथ है। मेरा बाबा कहते ही बाबा का शक्तियों भरा स्वरूप सामने आ जाए। ज्योति बिंदु बाबा, अनंत किरणों वाला बाबा, उस बड़े बाबा की शक्तियां निरंतर मुझ में समा रही हैं। बाबा ने हमें क्या से क्या बना दिया। शुक्रिया, चाबी देने के लिए शुक्रिया, साथ रहने के लिए शुक्रिया, अपना बनाने के लिए शुक्रिया, अंग संग रहने के लिए शुक्रिया। मैं आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान हूं। मेरा बाबा ये चाबी सदा मेरे साथ है। ओम शांति शांति।